कई बार करना कुछ और होता है और हो जाता है कुछ और। दिन भर इंसान कई गलतियां करता है, लेकिन इतिहास में कुछ लोगों की गलतियों के कारण महत्वपूर्ण चीज़ों का आविष्कार हो गया। जी हाँ दोस्तों, आइए जानते हैं इन 10 महत्वपूर्ण चीज़ों के बारे में जिनका आविष्कार गलती से हो गया था। पहला, एक्सरे। विख्यात भौतिक विज्ञानी विलियम रोएंगटन ने एक्सरे का आविष्कार किया था। दरअसल वो कैथोडिक रेज ट्यूब बनाना चाहते थे। इसी दौरान जब लाइट चमक रही थी तभी उन्होंने देखा कि अपारदर्शी के बावजूद नीचे रखा पेपर दिखाई दे रहा था। वे हैरत अंगेज रूप से देखने लगे और इस प्रकार एक्सरे का आविष्कार हुआ। दूसरा, माइक्रोवेव ओवन। माइक्रोवेव ओवन का आविष्कार पर्सी स्पेंसर ने गलती से किया था। वे नए वैक्यूम ट्यूब के जरिए रडार से जुड़े रिसर्च कर रहे थे। इसके लिए उन्होंने कई मशीन बनाई जो रिसर्च में मदद रूप साबित हो, लेकिन प्रयोग के दौरान उनकी जेब में रखा कैंडी बार पिघलने लगा। वो हैरान रह गए। बाद में उन्होंने पॉपकॉर्न को उस मशीन के अंदर डाल दिया और पॉपकॉर्न फूटने लगे। इस प्रकार माइक्रोवेव ओवन का आविष्कार हुआ। तीसरा, pacemaker. Electric engineer John Hopes radio frequency के जरिए बॉडी टेम्परेचर को रिस्टोर करने के प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे। उस दौरान उन्हें एहसास हुआ कि अगर दिल ठंड के कारण धड़कना बंद कर दे तो कृत्रिम उत्तेजना पैदा करने से वो फिर से धड़कना शुरू कर देता है। इस तरह पेसमेकर का आविष्कार हुआ। चौथा, स्लिंकी। स्वीडन नौसेना में इंजीनियर रहे रिचर्ड जॉन ने 1943 में स्लिंकी का आविष्कार किया था। वो नौसैनिक युद्धपोतों पर बिजली की निगरानी करने के लिए यंत्र बना रहे थे जो कि स्प्रिंग के सहारे काम करता था। इसी दौरान स्प्रिंग जमीन पर गिर गया और बाउंस करने लगा। इसी दौरान स्लिंकी का आविष्कार हुआ। पांचवा, पेनिसिलिन। वैज्ञानिक अलेक्जेंडर फ्लेमिंग घाव को भरने वाली एक चमत्कारिक दवा का आविष्कार करना चाहते थे, लेकिन सफलता नहीं मिल पा रही थी। इस तरह एक्सपेरिमेंट की गई चीज़ों को उन्होंने बाहर फेंक दिया। कुछ दिन बाद उन्होंने नोटिस किया कि आसपास के बैक्टीरिया समाप्त हो रहे हैं। इसी तरह उन्होंने पेनिसिलिन का आविष्कार किया। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ऐसे ही वीडियोस देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, हमारे वीडियोस की लेटेस्ट अपडेट के लिए उसके बाजू में दिए गए नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करना न भूलें। धन्यवाद।